आटो मुबाइल सेक्टर में कोई ना कोई नई गारिया लॉंच होते रहती है इसी क्रम होंडा अपनी पहली मिड साइज SUV होंडा एलेवेट लॉंच करने जा रही है डॉट जल्धी भारत में इसकी कीमतों का एलान किया जाएगा हाल ही में अपनी अपकमिंग मिड साइज SUV एलेवेट से परदा उठाया था लॉंच से पहले अब होंडा एलेवेट के लिए बुकिंग शुरू वो चुकी है बात करे होंडा के इस धांसु कार के लुक और डिजाइन की तो इसमें ब्लैक फ्रंट ग्रिल, अलेडी हेड लैम्प और फ्रंट बंपर में एलेडी फॉग लैम्प दिये गए है होंडा एलेवेट का फ्रंट फेशिया बॉक्सी डिजाइन को बनाए रखता है इसके साइड प्रोफाइल में वील, आर्च और बॉडी क्लैडिंग मिलती है इसके अलावा SUV में 17 इंच के अलॉई वील, दर्वाजे पर लगे रियर व्यू मिरर और सिल्वर रूफ रेल्स देखने को मिलेंगे हॉन्डा एलेवेट में मिलने वाले जबरदस्ट फीचर्स की बात करे तो आपको इसमें इंस्ट्रूमेंट कंसोन में 7 इंच TFT स्क्रीन, नया 10.25 इंच टच स्क्रीन इंफोटेंड मेंट सिस्टम, आटोमेटिक क्लाइमेंट, एक पुश स्कार्ट स्टॉप बटन, एक ले हॉन्डा के इस धांसु कार में मिलने वाले दमदार इंजन की बात करे तो आपको इसमें 1.5 लीटर का 4 सिलिंडर नेचुर्ली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन लगा है, जो की 121 बहपी की मैक्सिमम पावर आउटपुट और 145 न्यूटन मीटर का पीक टॉप जिनरेट करता है, इस SUV में 6-speed manual और 7-speed CVT automatic transmission option मिलते हैं, आपको बता दे हॉन्डा एलिवेट को कमपनी ने इसे 6 जून को पेश किया था और जल्द ही भारत में इसकी कीमतों का एलान किया जाएगा, नई हॉन्डा एलिवेट की कीमत की बात की जाए तो हॉन्डा ने दीलरों के लिए एक बैठक आयोजित की जहां SUV की कीमतों का खुलासा किया है, रिपोर्ट्स के मुताबिक हॉन्डा एलिवेट के बेस वेरियेट की कीमत 11 लाक रुपए होने की उम्मीद है